आज हम बना रहे हैं गिफ्ट बॉक्स हमें चाहिए आइवरी शीट मैंने रेड और यलो कलर की आइवरी शीट लिए कुछ ग्लेटर शीट लिए उसको डेकुरेट करने के लिए तो स्टार्ट करते हैं हमें बनाना है एक बड़ा सा स्क्वैर 18 इंचिस का यह इंचिस हैं तो इंचिस का हमें बड़े साइज का एक स्क्वैर बनाना है हमें याद रखना है कि जो हम स्क्वैर बना रहे हैं यह हमारा 18 इंच का स्क्वैर तयार हो गया है अब अब हम इसमें शिक्स इंचिस के नाइन स्क्वैर रेडी कर लेंगे सिक्स इंचिस पे हमने मार्क कर दिया मार्क करने के बाद हम इसको नाइन पींचिस में डिवाइड करके छोटे छोटे नाइन शिक्स इंचिस के बॉक्स तैयार करेंगे यानी स्क्वार तैयार करेंगे अब हमारे 9 ब्लॉक्स रेडी हो गए 1,2,3,4,5,6,7,8,9 अब 9 बॉक्स तैयार हो गए हैं अब आगे हमें क्या करना है हमें यह जो बॉक्स का मेजरमेंट लेना इस तरीके से लेना है कि ताकि वह त्री में डिवाइड हो जाए अब हमें स्केल से उसको जहां हमारी लाइन्स बनी है बॉक्स को डिवाइड करने वाली वहां हमें इसको फोल्ड करना है स्केल रखकर स्केल हम इसलिए रखते हैं क्योंकि जब हम फोल्ड करें तो वह बिल्कुल एकुरेट इगम परफेक्ट तरीके से फोल्ड हो सीधी लाइन में फोल्ड हो यह नहीं हो कहीं से थोड़ ओने फोल्ट हो गया और कहीं से ठोड़ा कम फोल्ड हो गया तो तो बिलकुल प्रोपर तरीके से फोल्ड इसकेलि यूज़ करते हैं अब हमने यह एक बॉक्स जो सेपरेट कर ली है हमने फोल्ड करकर के अब हम लास्ट ओलेजोकर्णर वाले फोर बॉक्स extra में एक लाइन बना देंगे, कर्वलाइन बना रहे हैं, यह कर्वलाइन बना देंगे, और इसको कट कर लेंगे, अब यह हमारा कॉर्णर में एक हाडशेप बन गई, सेम एस अब हम इसे फोल्ड करके, जो दूसरा कॉर्णर है, उसकी साइड में, जो बॉक्स है, कॉर्णर वाला, उस पर हम बने हुए हैं, हम उनको भी ड्रॉ करके कट करते जाएंगे करते हुए हैं, हम उनको भी जाएंगे, तंक करते हैं, बने हमें बन्कों सैसेई के लिए Pow हैं, हम ही जाएंगे कम इझाओ shawn, सबकոित हैं, यू़्यों थीज़ आएंगे झाल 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 तो अब हमें उसके कैप को तयार करने के लिए क्या करना है हमें 1.5 इंचिस की एक बॉटर बनाना है एक लाइन हमने ये ले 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 और एक लाइन शीट के दूसरी साइड हमने बनाएं यानि एल शेप में हमने बनाती हैं अब हम इसको कम्प्लीट बॉटर नहीं बनाएंगे पहले हम 6 इंचिस का यहीं से एक स्क्वार रेडी कर लेंगे अब इस स्क्वार के आके हम एक बॉटर बनाएंगे 1.5 इंचिस का यह हमारा स्क्वार दो तयार हो गए हैं एक 6 इंचिस का और एक 6 इंचिस को हमने 1.5 इंचिस का बॉटर दिया है पाल स्क्वार दीड़र प्राट नहीं एक स्क्वार दिया है अब हमारा ये इसको बंद करने के लिए इसका बॉक्स का कैप भी तयार हो गया है ं अब हम इसको सेट करके देखा एक पर व्यूंद करता है जो हमारा ऊपर टोटल हम जो स्क्क्वार रखना है यह में क्याप का बॉक्स रखना स्क्वार रेका वह सब 12 इंचिस का बनी पहले हमने 18 इंचिस का बनाया था और हम 12 इंचिस का बनाएंगे अब हमें बॉक्स बनाने की जुरुवत नहीं है बहुत इजी तरीका है सेंटर में रखो और इसको फोल्ड करो हमें सेंटर में रखना है और जहां हमारे अल्रेडी फोल्ड बने हुए है रेड शीट पर वहीं से हमें यलो शीट पर फोल्ड बनाने है तो यह हमारे फोल्ड तयार हो गए अब इसको हम और प्रपर तरीके से फोल्ड क में हार्च शेप ब्रॉ करके कट करने हैं अखालों उछेग औाष्ण कर जाए हैं हमारी यलो शीट रेडी हो गई है इसे सेंटर में पेस्ट कर देंगे कलर कॉमनेशन आप अपनी चॉइस से कुछ भी ले सकते हैं ऐसा कोई नेसेसरी नहीं है कि रेड यलो ही लेना है आपके पास जो एब लेबल हो वो शीट ले सकते हो बट हाँ आईवरी शीट ही ले इसके लिए या हैंडमेट शीट लें क्योंकि वो हाड होती है शीट और अगर हम चार्ट पेपर यूज करते हैं तो वो बहुत ही पतला होता है जिससे की प्रॉपर बॉक्स स्टैंड नहीं कर पाता तो इसलिए हम आईवरी शीट अगर हैंडम 10-inch का हमें box ready करना है और अब इस बार हम box में चारो गॉर्णर्स पे हार्ट शेप नहीं बनाएंगे और हम चाहें तो हाँ शेप के जगए दूसरी शेप भी लिए सकते हैं बटरफ्लाई की शेप भी बना सकते हैं हार्ट की शेप भी बना सकते हैं यह आपकी चोइस हैं इस इसको भी center में रख देंगे और वहीं से fold करेंगे जहां से हमने first red sheet fold की है तो वहां से fold करके हमारे पास बगैर draw करें और बगैर जादा मेहनत करें हमारे पास square ready हो जाएगा six inches वाला जो center का square है इसको जैसे हमने box का cap side से cut किया था सेम एस cut करना है लेकिन यहां हमें थोड़ा सा दोनों side से cut करना है पहले हमने एक ही side से cut किया था दोनों side से cut करके इसको भी अब center में paste करना है next हम बनाएंगे yellow color से एक inches का box एक square अब 8 inches का square just जो हमने अभी recently red color का जो cutting की है same as red की sheet की तरह हमें इसको proper design देनी है proper center में रखना है और first red sheet की तरह फोल्ड करना है और उसके बाद हमें इसे पेस्ट करना है जै कि हमें इसे w हो उत च्दों अब कि Warsaw के जाँ चवसी नग के जये हो काईस वी जदे की तरह में भी जद्दक की इस हरा है हम इसको थोड़ा कॉर्णर बें डिजाइन देने के लिए यह मैंने जिग जग सीजर्स यूज़ करी है आपके पास अगर और किसी डिजाइन की सीजर्स है आप वह भी यूज़ कर सकते है अब बॉक्स रेडी हो गया है अंडर रेड एक सिक्स इंचिस का स्क्वार और लगा देते हैं लास्ट में अबर शेउ हैं ऑ्र और सब्सखन से इंचिस रेड़िए न्गार देनी अब मेरे पास कुछ ग्लिटर शीट्स हैं तो मैं सिल्वर ग्लिटर शीट्स ले रहे हूं इसको डेकुरेट करने के लिए इसके काप पर डिजाइन बनाने के लिए यह हमारी नई त्रिकी की पाकिंग है बिलकुल हम इसमें कोई भी गिफ्ट इसमें पाक करके दे सकते हैं यूजली हम लोग पाकिंग पेपर से गिफ्ट पैक करते हैं या पेपर बैग में सुन्दर सा पेपर बैग बना के यूज करते हैं लेकिन हम बॉक्स के अंदर भी इस नया वे हो गया आपका गिफ्ट देने का और वो सुन्दर भी बहुत लगता है एक सप्राइज से लगता है बहुत अट्राक्टिव लगता है ये करने का और वो सुन्दर है ये हो हैं ङस्यपанныйस कर लाइज करने करता है यहां प्लास्टिक रिबिन से मैंने यह बोर्स की तयार की है प्लास्टिक रिबिन थोड़ा कॉल बन जाते हैं प्लास्टिक रिबिन में तो वह बहुत जादा वीडियो फिल लगता है तो इसलिए हम प्लास्टिक रिबिन यूज़ कर रहे हैं अदरवाइस आप फ्लार लगा सकते हैं कहते हैं न कि गिफ्ट हम जब किसी को देते हैं तो हमारी फिलिंग्स जुड़ी होती हैं उससे भाई को ममा को पापा को गिफ्ट दे रहे हैं हम तो उसके साथ हमारी फिलिंग्स जुड़ी होती हैं तो क्यों ना उसको एक यूनिक स्टाइल में हम पाक करके दें ताकि वो और ज्यादा अट्राक्टिव लगें तो की बाई थैंक यू